Hello guys, welcome back to the channel. कैसे आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज हम बात करेंगे crypto मार्केट जब नीचे जा रही है तो हम लोगों ने क्या करना चाहिए, क्या क्या चीजें हैं जो हम लोगों ने देखनी चाहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक Disclaimer देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। टेलीग्राम या किसी और Social Media से हम कभी भी आपको मैसेज नहीं डालते हैं, बच के रहना, किसी को भी पैसे मत भेजना इन Cryptocurrency, बिकॉज वो आपके पैसे हैं, आपकी इन्वेस्टमेंट है, आप खुद इन्वेस्ट करो, वो कहीं ना कहीं हम सब लोग जाते हैं। वीडियो स्टार्ट करते हैं। काफ़ी लोग आज की डेट में डरे हुए हैं कि मार्केट किस तरफ जा रही है, जो जो इन्वेस्टमेंट हमने करी थी वो सारे पोर्टफोलियो जो है वो नीचे की तरफ जा रहे हैं। कोई भी ऐसा crypto, कोई भी ऐसा टोकन नहीं है मार्केट में जो आज की डेट में काफ़ी अच्छा कर रहा हो। इस टाइम में, इस सिचुएशन में हम लोगों ने क्या करना चाहिए? काफ़ी दिन ऐसे भी आते हैं जब मार्केट पूरी की पूरी ग्रीन होती है और हम लोग सोचते हैं कि हमने इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं करी। लोग डरे हुए हैं आज की डेट में, लोग इंटरेस्टेड नहीं हैं in putting investment in cryptocurrency because उनके दिमाग में कहीं ना कहीं ये चल रहा है कि मार्केट का आगे जाके क्या हाल होगा, क्या चीज़ें हैं, क्या चीज़ें हो रही हैं मार्केट में, इन सब के बारे में बात करते हैं। आपको ये भी बताते हैं कि ऐसी वॉलेटाइल मार्केट में आप लोगों का बेस्ट स्टेप क्या हो सकता है। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन गेको ऐप। ग्लोबल मार्केट जो है वो डाउन है four percent, BTC is down three percent, ETH is down three point nine percent and काफी ऐसे crypto टोकन्स हैं जो काफी नीचे चल रहे हैं आज की डेट में। Cardano ADA minus three point eight percent, Shiba minus three point three percent, Doge three point six percent minus and कोई भी हार्डली ऐसा टोकन है जो आज की डेट में आपको पॉजिटिव में नजर आ रहा है। कोई भी ऐसा crypto, कोई भी ऐसा टोकन नहीं है जो आज की डेट में आपको ग्रीन में नजर आ रहा है। But yes, there are alternate days जहां पे हमें मार्केट पूरी की पूरी ग्रीन दिखती है एंड वहां पे हमें हार्डली कोई ऐसा टोकन, कोई ऐसा कॉइन मिलता है जो रेड में हो। ये सिचुएशन मार्केट में काफी टाइम से चलती हुई आ रही है। इनफैक्ट लास्ट थ्री फोर मंथ से मार्केट जो है नीचे की तरफ चल रही है एंड इन्वेस्टर जो है काफी नर्वस सेलिंग भी कर रहे हैं मार्केट में। आज की डेट में अगर आप crypto में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो या आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हो, दोनों सिचुएशन में आपको बताएंगे कि आप लोगों का next स्टेप क्या होना चाहिए। अगर आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो इन Cryptocurrency, आपने पैसा ऑलरेडी डाल रखा है, कोई आपने crypto टोकन परचेज कर रखा है एंड वो पोर्टफोलियो जो है वो नीचे हो गया है, fifty percent, sixty percent, seventy percent नीचे हो गया है, आप लोग क्या करना चाहिए आप लोगों ने? देखो, नर्वस सेलिंग कभी भी नहीं करनी चाहिए बिकॉज आपने स्पॉट में परचेज कर रखा है। फर्स्ट चीज, आगे जाके वो आपको प्रॉफिट देगा। जितना उसका price prediction आप लोगों ने नोट करके रख रखा है, जितना आपने टाइम टारगेट उसमें नोट करके रख रखा है, उसको आपने होल्ड करके रखना है। अगर हम बीटीसी की बात करें, किसी और crypto की बात नहीं करते हैं, बीटीसी की बात करते हैं एंड इसका मैक्सिमम चार्ट अगर हम ओपन करते हैं तो आप देखोगे कि काफी बार ये जो है ऊपर नीचे हुआ है मार्केट में। 2018 का पंप एंड डंप हम सबको याद है। काफी लोग हैं जिन्होंने नर्वस सेलिंग करी थी उस टाइम में भी, काफी ऐसे लोग हैं जिन्होंने उसको होल्ड करके रखा था।
जितने लोगों ने होल्ड करके रख रखा था उनको 2019 में अगेन एक डंप देखने को मिला था। 2018 के डंप के बाद 2019 का जब डंप आया था, लोगों ने तब निकालना शुरू कर दिया था, बोलते बस अब हो गया है, अब इससे ज्यादा हम होल्ड नहीं कर सकते। काफी ऐसे लोग हैं जो मैसेज करते हैं, सर ये crypto आपने बताया था, ये टोकन आपने बताया था, हमने परचेज तो कर रखा है, बट हमारा पोर्टफोलियो आज के डेट में काफी नीचे चल रहा है, हम क्या करें? या द बेस्ट ऑप्शन इज कि आप लोग भी स्टेक करके रखो। हमने अभी तक कोई भी crypto, कोई भी टोकन सेल आउट नहीं करा है, जितने हमने इनिशियल परचेज कर रखे थे, जो भी हमारा price target and time target है for that particular crypto, for that particular token, वो हम रख के चल रहे हैं। हम लोग उसको सेल आउट नहीं कर रहे बिकॉज हम जानते हैं जैसे हम नर्वस सेलिंग में आएंगे एंड मार्केट कल की डेट में या अगले साल जब भी ऊपर जाएगी, हम लोग कहीं ना कहीं रिग्रेट करेंगे। जो हमने रिसर्च करी है बिफोर बाइंग दैट crypto, जो हमने रिसर्च करी है बिफोर बाइंग दैट टोकन, हम लोग उसमें वापस जाते हैं, हम लोग वापस से उसमें रिसर्च करते हैं कि ऐसा क्या चल रहा है। अब कोई भी एक पर्टिकुलर crypto, एक पर्टिकुलर टोकन आज के डेट में डाउन नहीं है, पूरी की पूरी मार्केट जो है वो नीचे की तरफ चल रही है। दिस शोज कि मार्केट जो है बहुत नेगेटिव चल रही है। एंड यस, काफी लोग जैसे मैं बता रहा हूँ वो नेगेटिव सेलिंग कर रहे हैं, बट जब आपका crypto, जब आपका token is going as per the market, तो आप लोगों ने ज्यादा परेशान नहीं होना है। द बेस्ट पार्ट इज कि आप उसको स्टेक करके रख लो। मैंने सारे अपने crypto, सारे टोकन्स ऑलमोस्ट जितनों के भी स्टेकिंग अवेलेबल है उनको स्टेक करके रख रखा है। काफी अच्छी न्यूज आ रही है मार्केट में। यस, न्यूज के अकॉर्डिंगली मार्केट मूव नहीं कर रही है, ये हम भी जानते हैं, आप लोग भी मानोगे। शेयर मार्केट हो गई, कोई भी और मार्केट आप देख लो, आज की डेट में सारी की सारी नीचे की तरफ जा रही है। आप लोगों ने ये हार्ड टाइम्स फेस करने पड़ेंगे crypto मार्केट में। आप लोगों का time target and price target अगर अभी तक टच नहीं हुआ है तो मैं ये सजेस्ट करूंगा आपको कि आप लोग क्रिप्टोज मत बेचो, आप अपने टोकन्स मत बेचो। बट यस, फाइनली आपकी कॉल है, आपका पैसा लगा है, आपने जैसा आपको ठीक लगता है वैसे ही करो। मेरा काम है आपको सजेशन देना, मैं आपको खाली सजेस्ट कर सकता हूँ, फाइनल कॉल आप ही की ही रहती है। वो टोकन, वो क्रिप्टोज आप सेल मत करो जो भी आपने परचेज करके रख रखे हैं, जब तक उसका टाइम टारगेट और प्राइस टारगेट मीट नहीं हो जाता अकॉर्डिंग टू योर रिसर्च। हम लोग भी वही कर रहे हैं, हम लोग भी सेल आउट नहीं कर रहे हैं, because selling crypto, selling token, just looking into the market की मार्केट रेट चल रही है यार बेच देते हैं। कल की डेट में अगर यही मार्केट ग्रीन में दिखती है हमें, हम बोलते हैं यार हमने क्यों बेच दिया, थोड़ा और होल्ड कर लेते तो और प्रॉफिट हो जाता। सैंडबॉक्स की काफी लोग बात करते हैं, वीआरए की काफी लोग बात करते हैं। हम चलते हैं वीआरए में। इनफैक्ट वीआरए में जैसे ही हम जाते हैं, हम लोग देखते हैं यहाँ पे काफी नेगेटिव चल रहा है वीआरए। 426 रैंक में वन रुपीज फोर्टी सिक्स पैसा का हो गया। हमारी जो लास्ट बैंक थी वो थी वन रुपी फिफ्टी पैसा में। हम और परचेज नहीं कर रहे हैं वेरासिटी, हम लोग और परचेज नहीं कर रहे हैं सैंडबॉक्स। सैंडबॉक्स जो कि है काफी अच्छा crypto, काफी अच्छा टोकन है, हम लोग वो भी परचेज नहीं कर रहे हैं आज की डेट में। We are just holding on to the crypto, on the token जो हमने इनिशियली परचेज कर रखे थे।
सैंडबॉक्स करंटली है टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन रुपीज़ का। अगर आप लास्ट थ्री मंथ्स का इसका चार्ट देखोगे तो काफी नेगेटिव गया है from the levels of five hundred rupees, in fact from the levels of six hundred and twenty five rupees आज की डेट में ये नेगेटिव चल रहा है। अब इसी को देखते देखते काफी लोग ये बोलते हैं सर क्या करें, मार्केट अब नेगेटिव चल रही है तो क्या हम निकाल दें, क्या फाइनली हम सेल आउट कर दें सारे crypto सारे टोकन्स? नहीं करना है आप लोगों ने। आप लोग अपना time target and price target वापस से रिवाइज करो, is what I can suggest. उसको स्टेक करके रख लो। अब बात करते हैं जो नए investor आ रहे हैं इन Cryptocurrency. काफी ऐसे नए investor हैं जो आज की डेट में एंटर करना चाह रहे हैं इन Cryptocurrency, इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं इन टोकन्स, वो क्या करें आज की डेट में? मैं आपको पहले भी ये बताता आ रहा हूँ, आज भी ये बता रहा हूँ, जितना भी पैसा आपने लगाना है इन क्रिप्टोज इन टोकन्स उतना ही पैसा लगाओ जितना कि वो जीरो हो जाए तो आपकी लाइफ में कोई भी चेंज ना हो। First thing. Second thing, जितना भी पैसा आप लगाना चाह रहे हो, हजार रुपए, पांच हजार रुपए, दस हजार रुपए, सारे के सारे पैसे एक साथ मत लगाओ। आप वहां पे यूएसडीटी परचेज करके रख लो। यूएसडीटी क्योंकि एक स्टेबल कॉइन है, वो आप परचेज करके रख लो एंड उसका फिफ्टी परसेंट का आप एक साथ इनिशियल परचेज कर लो। ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव परसेंट के दो लॉट और रखो कि आपकी बाइंग लेवल से अगर वो नीचे जाता है तो आप और परचेज कर सको। आज की डेट में अगर आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हो इन Cryptocurrency, आज की डेट में कोई भी आपको मना नहीं करेगा because market already बहुत डाउन चल रही है। जो पहले से इन्वेस्टेड है उनका पोर्टफोलियो सेवेंटी परसेंट नीचे है। आप लोग जब एंटर कर रहे हो आप उनके से प्रॉफिट में हो सेवेंटी परसेंट। जब मार्केट ऊपर जाएगी वो अपना लेवल टच करेगी जहां पे दूसरों की बाइंग है, जहां पे हमारी बाइंग है, तो आपका सेवेंटी परसेंट प्रॉफिट होगा। बट यस, इसी के साथ आपको ये भी बता दूं, क्रिप्टोज में अगर आप एंटर करना चाह रहे हो, इन्वेस्ट करना चाह रहे हो, तो अपनी रिसर्च जरूर कर लेना। अपनी रिसर्च करनी बहुत ज्यादा जरूरी है एंड शॉर्ट टर्म के लिए एंटर मत करो इन Cryptocurrency. आज की डेट में कोई भी आपको यह सजेस्ट नहीं कर रहा कि आप शॉर्ट टर्म के लिए एंटर करो इन क्रिप्टोज एंड वहां से प्रॉफिट निकालोगे। आपने अगर क्रिप्टोज में एंटर करना है तो आपने टाइम देना पड़ेगा, दो तीन साल, चार साल, पांच साल आपने देने पड़ेंगे वो crypto को ग्रो होने के लिए। जितना आपने प्रॉफिट सुना है लोगों को होता है from crypto currencies, from tokens, उतना आपने एटलीस्ट टाइम देना पड़ेगा टू ग्रो your investment. ये नहीं कि आपने आज लगाया और कल से आप उसका प्राइस चेक करने लग गए, कैलकुलेटर खोल दिया। काफी लोग ऐसे हैं, मैं भी इनिशियली यही करता था कि हर दूसरे दिन कैलकुलेटर ओपन करके मैं प्राइस चेक करता था कि मेरी इन्वेस्टमेंट कितनी होगी और मैं कहीं लिखता रहता था। यस, वो स्लोली एंड स्टेडीली मैंने बंद करा। जब मेरे पास ये कॉन्सेप्ट आया of time target and price target, तब से स्पेशली मेरा ये करना बंद हो गया है of opening the calculator and calculating my investment की वो कितनी नीचे हो गई है। बट यस, उसके साथ साथ मैं हफ्ते में या दस दिन में एक बार जाके अपनी इन्वेस्टमेंट चेक जरूर करता हूँ। आप लोगों ने भी करनी चाहिए, उसके बारे में रिसर्च जरूर करनी चाहिए एटलीस्ट वीक में एक टाइम। जो भी आपने crypto, जो भी आप टोकन परचेज करना चाह रहे हो या आप कर चुके हो, उसके बारे में हफ्ते में एक बार जाके कहीं Social Media में उसके बारे में पढ़ लो, उसके बारे में ऑन गूगल सर्च कर लो कि क्या-क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं, उनकी वेबसाइट विजिट कर लो कि क्या-क्या चीज़ें उसमें हो रही हैं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हम सभी के लिए।
जितने भी लोग इन्वेस्टेड हैं cryptocurrency, मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि जो भी टोकन, जो भी crypto आपने परचेज कर रखा है, चाहे वो कोई ऐसा crypto हो जो हमने बताया या किसी और ने बताया या आपकी खुद की रिसर्च के थ्रू आपने परचेज कर रखा है, उसके बारे में आप रिसर्च करते रहो वीकली बेसिस में या टेन डेज में एक बार या फिफ्टीन डेज में एक बार, उसके बारे में आप रिसर्च करते रहो। उससे आपको पता रहेगा जो आपने रोड मैप डिसाइड करा था या आपने जो रिसर्च करी थी इनिशियली, उसके अकॉर्डिंगली आज वो crypto कहाँ पर पहुंचा है, वो कहाँ पे पहुंचा है, कितना वो ऊपर जाएगा, कितना वो नीचे आएगा, वो सारी चीज़ें आपको पता चलेगी। विद that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.